केंद्रे ग्रिमत्री रासनास 거예요 ने पाकिस्तान को आतंकवाद की जननी करार दिया है मंडी में पन्ना प्रमुखों के समेलन को सम्भोधित करते हुई रासनास जिंग ने कहा कि जमू कश्मीर में सेना ने चार दिनों में 18-19 आतंकवादियों को मार गिराया है जिसमें लक्षरे तोयवा का टॉप कमांडर भी शामिल है उन्होंने कहा कि सेना का मौनवल उंचा है जिसके चलते भारत एक सुरक्ष देश है मगर पडोसी देश भारत को कमजोर करने की कोशिश कर रहा है हाला कि परधानमंत्री नरिंद्र मोदी की ओर से दोस्ती के परस्ताव गए है मगर पाकिस्तान अपनी हरक्तों से वास नहीं आ रहा है उन्होंने कहा कि अतंकवाद वैश्विक समस्या है जो पाकिस्तान की धर्ती में पैदा हो रहा है पाकिस्तान में चीनी दूता वेस पर अतंकी हमला हो गया राजनात ने कहा कि पाकिस्तान इमानदारी से सोचे तो भारत अतंकवाद को खतम करने में सेयो कर सकता है ग्री मंत्री ने कहा कि देश के 90 जिले नक्षलवाद से प्रभावी थे मगर अब यह मात्र आठ चीले तक सिमट कर रह गया है उन्होंने धावा किया है कि मोधी सरकार नक्षलवाद को तीन से पांच सालों में पूरी तरह से खतम कर दी की उन्होंने कहा कि सीमा पार्स सेना के कैम पर हमला करने वाले अतंकियों को सेना की जवानों ने सर्जकल स्ट्राइक कर पाकिस्तान की धर्ती पर जाकर एक-एक को मार किराया यह हूं जर्लाकिस्तान है कि हरतों सलघकल नीहां है कि ठीक होगा ऐसराे के घुटा गुटा वाशथा अरन नौनरी कि तरह निअ पर कि अपने बदोंगे का सफायर नहीं कर सकता है तो इमांदार ये कि होता सोच में कि हमको आपनगा का सफायर बनाए भारज जैसे देश का भी और सभी और सभी और साथ कर सकता है क्योंकि एक लोगा स्लाव में गलाये है भैसें संकतों को एक प्रकत को ये खॉदक के तो आपने कि दोरते हैं कि यह नहीं कर रहा है को इना दाने के समाथ है। सब्सक्राइब कर दाए मैं कभदाने के उरप नहीं है। पाकिस्टान से आखर पुछा कर दुवाई हैं। राप उसले हैं। अमारे सेला के दुपार गादिया आहां मदा रखिया। उन्होंने कहा कि दुनिया भर के अर्थ सास्त्री मानने को तैयार हो गए हैं कि भारत विशिव की सबसे तेज बढ़ती हुई अर्थ विवस्ता है। उन्होंने कहा कि भारत विशिव की अर्थ विवस्ता के टॉप 10 में से पहले 9 मी और अब 8 में स्थान पर पहुँच गई है। उन्होंने दावा किया है कि बश 2030 तक भारत दुनिया की टॉप 3 अर्थ विवस्तां में शामिल हो जाएगा। अर्थ विवस्ता के अंदर ही हमारे प्रगामात्री में बहुत अर्थ विवस्तां किया है। अर्थ आयरा आको पताना शाहता हूं अगले विवस्तां ही हमारा भारत दुनिया के टॉप 5 कंट्री में होगा और 2030 आपे आपे हमारा भारत ये दुनिया की टॉप 3 कंट्री में आगर शाम हो जाएगा। ऐसा गई शानी कांग हमारी सरकारी स्वेटर पहुए है। अंगर वासी जलत्ने वाली पर्फिका परी है। सबी सच्याइव भी कार लगते है। जबिशा आपकी जलत्या के कार लगते हैं इस ये भाव को गूलना मद है। हम ये राजेरी पार्टे के कार अपता हैं। कि हमें एक अच्छे इंसान के उत्पें और नहीं पर पर्हार करते हुए कहा कि कॉंग्रस पार्टी ने देश में सबसे लंबे समेत तक शाषण किया जिसके चलते रासनिती और रासनीता उं के विश्वास का संकट पैदा हो गया है जबकि रासनिती में विश्वास के इस संक को समापत करना ही भारतिय जंता पार्टी का उधिश्या है राजनास दिंग ने कहा कि राजनिती में अच्छा इंसान बनकर काम्याबी हासिल की जा सकती है उन्होंने कहा कि भगवान श्रीराम ने भक्ति की राजनिती की थी तो भगवान श्रीक्रिशन ने युक्ति की राजन करते हैं तो वह मुकदी की राजनित्य बन जाती है लेकिन कुछ लोग अब जाती और गोत्र की राजनित्य करने में लगे हैं जो भी पत्ती की राजनित्य बन गई है मंडी के पडल मैदान में जूटे पन्ना प्रमुकों के संबोधित करते हुए ग्रीमंद्री रासना सिंग ने कहा कि हिमाचल में जब भी कोई बड़ा परिवर्तन हुआ है तो मंडी की भूमिका एहम रही है उन्होंने कहा कि 2007 में हिमाचल में सरकार बनने के लिए मंडी के पडल मैदान से यूबा गर्जना रैली के शुरुआत की गई थी अब केंदर में 2019 में नरेंदर मोधी की सरकार दोबारा बनाने के लिए मंडी के इसी मैदान से शुरुआत की गई है उन्होंने कहा कि भासपा की काम्याबी में पन्नापुक्षों का एहम रोल रहता है भासपा इस समय विशप की सबसे बड़ी राजनेतिक पार्टी बन कर उबरी है जो केबल सरकार बनाने का नहीं बलकि देश बनाने का काम करती है यहीं किसी भी आईएटी पार्टी का हमेलन पपन हो करता है बहनों आयूर केबलों के लगर आती है जन्दावारखी का इस अच्छाई से मर्शी तरफ परिशित कि हिमाशद में जबी कोई पड़ा परिवर्पन हुआ है तो उसमें मन्नी में अपनी महत्तुम रदूनी का अंदर रखिये है आगे का मक्ष्य आपके दामने यही है कि चार की चार लोग सवासी जोपर भाजबी जन्तावाइटी को भी एक आप दरोगोंई शाहिए कि मैं कुनी दाव्ट है को ह कि हमारे जो प्रणा प्रभू लगोंगे पर कि हमतसे क करते हैं और यहीं मारे राथी कि काउजा मिएमें नहे है नहां रहो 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 रहो